क्या आप भी Dream11 पर Grand League जीतना चाहते हो? क्या आपके मन में भी ये क्वेश्चन है कि आखिरकार हम लोग Grand League जीतेंगे कैसे? मुझे पता है आप हर रोज़ ये फोर्टी नाइन रुपीज़ का कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर जाते हो और सपना देखते हो कब मेरा रैंक एक, दो या तीन पर आ जाए, लेकिन रियलिटी में at the end of the match आपका रैंक कहाँ पर होता है पता है? यहाँ पर रहता है। लेकिन अब टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज मैं आपको जो ट्रिक्स और जो फॉर्मूला सिखाने वाला हूँ ना, अगर आपने सही तरीके से सीख लिया और सही तरीके से अप्लाई कर दिया तो फिर Grand League जीतने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा। ये मेरा हंड्रेड परसेंट गारंटी है, आप लिख के लो। मैं आज आपको जो फॉर्मूला सिखाने जा रहा हूँ ना, अगर आपने सही तरीके से सीख जाओगे ना तो फिर ये rank one, rank two, rank three आपके नाम हो सकता है। मैं इस वीडियो के थ्रू आपको Grand League से रिलेटेड हर चीज़ समझाने वाला हूँ, मतलब ईच एंड एवरीथिंग। वीडियो पूरा देखिएगा, Grand League से रिलेटेड हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. फिलहाल मैं आज आपको Grand League के बारे में बताने वाला हूँ। Grand League जीतते हैं कैसे, Grand League जीतने का सही तरीका क्या है, Grand League जीतने का सही मेथड क्या है, ये सब कुछ मैं इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बोलने वाला हूँ। इस चैनल पर मैं हर रोज़ जो इम्पोर्टेंट मैच होता है वो सब मैच कवर करता हूँ। वहाँ पर कौन सा प्लेयर रन बनाने वाला है, head to head record, recent form, सब कुछ, पिच रिपोर्ट, सब कुछ इन्फॉर्म करता हूँ, जिसके मदद से आप ना सिर्फ Grand League, स्मॉल लीग के भी एक परफेक्ट फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में कामयाब हो सकते हो। इसलिए इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम, कुछ फर्दर अपडेट, प्लेइंग 11, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए telegram channel के साथ भी जुड़ना आपके लिए उतना ही इम्पोर्टेंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, लिंक के थ्रू आप हमारे telegram channel से जुड़ सकते हो। So today let's talk all about Grand League, how to win Grand League. Grand League जीतने से या खेलने से पहले आपको कुछ चीज़ समझना होगा, कुछ चीज़ आपको मतलब बहुत बारीकी से समझना होगा। पहला जो चीज़ है या पॉइंट है, आपको एक फिक्स्ड बजट कर लेना है Grand League के लिए। फिक्स्ड बजट का मतलब क्या है? मतलब मान लीजिए ipl शुरू होने वाला है और ipl में आप Grand League खेलने के लिए तैयार हो, तो आपको क्या करना होगा? ipl शुरू होने से पहले आपको अपने हिसाब से एक बजट फिक्स कर लेना है। जैसे दस हज़ार हो गया, बीस हज़ार हो गया, आठ हज़ार हो गया, जो भी है आपका, वो आप जो फैंटेसी साइट यानी कि जो फैंटेसी एप्लीकेशन पर खेलते हो वहाँ पर एक ऐड मनी का ऑप्शन होता है, उस ऐड मनी पर जाके आपको वो बजट फिक्स कर देना है। ठीक है, आपको मैं क्यों पहले से ही बजट फिक्स कर देने के लिए बोल रहा हूँ, इसके पीछे एक रीज़न है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मान लीजिए दो सौ रुपये आज ऐड कर लिया, उस पैसों से दो तीन मैच खेल लिया, फिर मान लीजिए वो जीत भी गया, फिर उस पैसों से दो तीन मैच और खेल लिया, फिर हार जाता है। उसके बाद फिर दो तीन हज़ार ऐड करता है, फिर पाँच सौ ऐड करता है, फिर हज़ार ऐड करता है। इस तरीके से अगर चलता गया ना तो धीरे धीरे उसका बैंक अकाउंट ख़त्म, tata, bye bye, good bye हो जाता है। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, पहले से ही आप अपने हिसाब से एक बजट फिक्स कर दीजिएगा। उसके बाद आपको एक चीज़ समझना होगा, GL is not a hundred percent skill based game. मतलब क्या है? मतलब Grand League जो होता है ना, वो hundred percent skill based game नहीं होता है। स्किल बेस्ड गेम का मतलब क्या है? आपका जो फैंटेसी स्किल है, जो क्रिकेटिंग नॉलेज है, उसके थ्रू आप Grand League का टीम नहीं बना सकते हो। तो फिर आप तो सवाल करने लग जाओगे कि अगर मैं स्किल के थ्रू टीम नहीं बनाऊंगा तो आखिरकार हम लोग टीम बनाएंगे कैसे? उसके लिए मैं उसका जवाब मैं अभी देने वाला हूँ, थोड़ा वेट कीजिए। उसके बाद तीसरा पॉइंट क्या है? Focus only Grand League and only single league. मतलब क्या है? फोकस ओनली Grand League के ऊपर मैं सिर्फ फोकस क्यों करने बोल रहा हूँ? बहुत सारे लोग क्या करते हैं, Grand League के साथ साथ स्मॉल लीग भी खेलता है। मान लीजिए वो एक दो टीम Grand League में लगा दिया और दो तीन या चार कॉन्टेस्ट स्मॉल लीग में ज्वाइन कर जाता है, और टाइम कितना रहता है टॉस के बाद? बीस से पच्चीस मिनट। उस समय के अंदर वो Grand League का टीम कॉम्बिनेशन बनाने में लग जाएगा और उसके और उसके साथ साथ स्मॉल लीग का टीम भी अरेंज करने लग लग जाता है। और Grand League में क्या होता है, मान लीजिए उनको लगता है ये प्लेयर आज खेलने वाला है, उसका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही कम है और बहुत ही हिट और मिस टाइप का प्लेयर है, अगर खेल गया तो one sided man match win कर सकता है, तो उस प्लेयर को वो Grand League में ले लिया। और उसके बाद उसके दिमाग में ये चीज़ है, अगर सही में ये प्लेयर खेल गया ना तो फिर स्मॉल लीग के टीम में तो मैं उसको लिया ही नहीं, तो फिर स्मॉल लीग में भी तो मैं हार जाऊंगा। इस टाइप का कन्फ्यूज़न उसके दिमाग में चलता जा रहा है। इसीलिए at at the end of the match क्या होता है, उसको लॉस झेलना पड़ता है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ, अगर आप Grand League के लिए तैयार हो तो फिर Grand League के ऊपर ही फोकस कीजिए और Grand League के ऊपर ही आप मेहनत कीजिए। उसके बाद only single league, focus only single league का मतलब क्या होता है? मान लीजिए आप ipl के लिए तैयार हो और ipl के साथ साथ कुछ और भी तो लीग वगैरह चलता है, जैसे टी टेन हो गया, जो वुमेन्स का कुछ ना कुछ मैच चलता है। अगर आपने उस मैच में या टी टेन में पैसा इन्वेस्ट कर दिया तो फिर आपको तो मतलब इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हो जाएगा ना। आप जो फिक्स बजट, मतलब जो Grand League के लिए आपने जो फिक्स बजट रखा था उससे आप मतलब तो पैसा घटने लग जाएगा ना, तो फिर आपको लॉस झेलना पड़ता है।
फिर चौथा पॉइंट क्या है, you can not win GL every day, but if you follow proper guidelines and strategy then you can win at least one और टू जीएल पर वीक। आपको ये चीज़ समझना होगा, आप हर रोज़ Grand League नहीं जीत सकते हो भाई, ये इम्पॉसिबल। बहुत सारे लोग दावा करता है मैं हर रोज़ Grand League का टीम देता हूँ, हर रोज़ Grand League जितवाता हूँ या खुद भी जीतता हूँ। ऐसा नहीं होता है भाई, ये इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है। Grand League हर रोज़ आप नहीं जीत सकते हो, लेकिन आप सही गाइडलाइंस और सही स्ट्रैटेजी के साथ अगर आप जा रहे हो तब हफ्ते में एक दो Grand League आप ज़रूर जीत सकते हो। मैं आपको जो ट्रिक्स आज समझाने वाला हूँ ना, अगर आपने वो सही तरीके से सीख लिया ना तो आप तो हफ्ते में एक Grand League पक्का जीत जाओगे, ये मेरा गारंटी है। उसके बाद पांचवा पॉइंट क्या है भाई, जीएल का टीम दो, only you can make your GL combination, not copy anyone. इसका मतलब क्या है, बहुत सारे लोग को आपको बोलते हुए सुना होगा, भाई जीएल का टीम दो, बहुत मुझे भी बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई जीएल का टीम दो। भाई आपको एक चीज़ समझा दो आज, भाई जीएल का कोई टीम नहीं होता। जीएल का जो टीम है ना वो अपने आप बन जाता है ड्यूरिंग द मैच। आप सिर्फ जीएल का कॉम्बिनेशन बना सकते हो, जीएल का टीम नहीं बना सकते हो आप, वो कोई भी नहीं बना सकते हैं, क्योंकि जीएल बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल होता है, इसलिए जीएल का कोई टीम नहीं होता है। इसीलिए आज से उस स्टूपिड बातें कहना छोड़ दोगे कि भाई आप जीएल का टीम दो, इस टाइप का स्टूपिड बातें बोलना आज से छोड़ दो। उसके बाद सिक्स पॉइंट क्या है, आपको एटलीस्ट ट्वेंटी डेज तक कंटिन्यू जीएल खेलना ही पड़ेगा। मतलब क्या है, मान लीजिए आप एक दिन खेल लिया जीएल, दो दिन खेल लिया, तीन दिन खेल लिया और लगातार हार गया, उसके बाद चार, चार दिन के बाद आप जीएल खेलना छोड़ दोगे, तो फिर एंड ऑफ द डे आपको क्या होगा, आपको लॉस झेलना पड़ेगा, एक दो तीन दिन का लॉस झेलना पड़ेगा। लेकिन, लेकिन आप तो मुझे सवाल करने लग जाओगे, अगर एक दो तीन तीन मैं लगातार हार गया ना तो बीस दिन में मेरा तो बहुत सारा नुकसान हो जाएगा। आपको बहुत सारा नुकसान नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, मैं अगले पॉइंट में वो चीज़ आपको समझने मतलब समझने ही वाला हूँ, थोड़ा वेट कीजिए। उसके बाद सेवन पॉइंट क्या है, you can not win one two three GL team combination, minimum eleven team GL combination आपको हो, आपके पास होना ही चाहिए। मतलब क्या है, आप एक दो या तीन टीम से जीएल नहीं जीत सकते हो। मान लीजिए एक या दो टीम आपने बना लिया और फोर्टी नाइन रुपीज़ का मेगा लीग ज्वाइन कर लिया, तो आप तो आप ऐसा मत मतलब मत सोचिएगा कि एक दो टीम से आप Grand League जीत जाओगे, ऐसा नहीं होता है भाई। आपको मिनिमम ग्यारह Grand League team combination बनाना ही पड़ेगा, मिनिमम ग्यारह। बहुत सारे लोग तो बीस तीस भी टीम कॉम्बिनेशन बना लेता है, लेकिन उतना बनाने की ज़रूरत नहीं है। मैं जो गाइडेंस आपको देने वाला हूँ उस गाइडेंस को फॉलो करते हुए हमने सिर्फ ग्यारह Grand League का मतलब टीम कॉम्बिनेशन बनाई है, उस उतना ही काफ़ी है आपके लिए। मान लीजिए आप आप आपको वो मतलब चीज़ आपको समझना की मतलब समझने ही वाला हूँ कि कैसे आप लोग प्रॉफिट कर सकते हो, कैसे इन्वेस्ट कर, करते हो आप लोग और कैसे आप प्रॉफिट कर सकते हो। मान लीजिए एक दिन में आप लोग फोर्टी नाइन रुपीज़ का ग्यारह टीम ने ज्वाइन कर लिया, तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट क्या हो गया एक दिन में five hundred thirty nine rupees per day आपका इन्वेस्टमेंट हो गया। उसके बाद मैंने क्या बोला आपको बीस दिन तक वो खेलना होगा, तो बीस दिन तक आपका टोटल इन्वेस्टमेंट क्या हो गया हो गया दस हज़ार सात सौ अस्सी। ये हो गया आपका बीस दिन में टोटल इन्वेस्टमेंट। अभी मैं रिटर्न मतलब विनिंग का अभी मैं हिसाब नहीं बोला आपको, विनिंग का मैं अभी बताने वाला हूँ, थोड़ा वेट कीजिए। आप बारी है विनिंग का मतलब रिटर्न आने का। आपने तो दस हज़ार इन्वेस्ट कर दिया, उसके बाद तो रिटर्न भी आएगा ना, तो रिटर्न कैसे आएगा? रिटर्न के लिए आपको एक चीज़ समझाने वाला हूँ, आप थोड़ा वेट कीजिए। मान लीजिए ये एक मैच है, ये फोर्टी नाइन रुपीज़ का जो कॉन्टेस्ट होता है, यहाँ पर आपने ग्यारह टीम लगा के ज्वाइन कर लिया। यहाँ पर इस कॉन्टेस्ट में हमने ग्यारह टीम बना के ज्वाइन कर लिया। उस ग्यारह में से चार या पाँच टीम हर रोज़ ऐसा होगा जो आपको एवरेज रिजल्ट देकर जाएगा। हर रोज़ इस ग्यारह में से चार पाँच टीम आपको एवरेज एवरेज रिजल्ट देकर जाएगा। अगर वो एवरेज रिजल्ट देगा तो आपका रैंक कहाँ पर आएगा? आपका रैंक यहाँ पर आ जाएगा, आपका रैंक यहाँ पर आ जाएगा। तो फिर आपका यह चार मैच में मान लीजिए एक मैच में आपको अस्सी रुपये मिल गया, उसके बाद दो मैच में फोर्टी नाइन करके फोर्टी नाइन करके दो मैच में रिटर्न आ गया, उसके बाद फिर एक मैच में साठ रुपये आपका रिटर्न आ गया। तो फिर इसी तरीके से मान लीजिए आपका दो सौ रिटर्न आ गया, ठीक है। उसके बाद अगले दिन फिर डेढ़ सौ आ गया। मान लीजिए आपने कोई ग्रैंड मतलब मतलब ऊपर में आप कुछ कुछ रैंक नहीं कर पाया, मैं एग्जाम्पल के लिए आपको बोल रहा हूँ। मान लीजिए तीसरा दिन इस फिर तीन सौ जीत, मतलब आपने तीन सौ रिटर्न आया सिर्फ। पहला दिन मान लीजिए आपका डेढ़ सौ रिटर्न आया, उसके बाद दूसरे दिन आपका दो सौ रिटर्न आया, उसके बाद तीसरा दिन आपका तीन सौ रिटर्न आया। उसके बाद चौथे दिन मान लीजिए बहुत ही दिन खराब गया आपका, मान लीजिए आपका एक सौ रिटर्न आया। उसके बाद और इसी तरीके से आप आज आपने खेलते जाओगे ना, तो फिर मतलब एक हफ्ते के अंदर आपका रैंक उस ग्यारह में से यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, पक्का यहाँ पर आ जाएगा। अगर मैं जो आपको स्ट्रेटेजी सिखाने वाला हूँ उस स्ट्रेटेजी के साथ अगर आपने सही तरीके से खेल लिया तो फिर सात दिन के अंदर उस ग्यारह टीम से एक टीम एक बार या दो बार मिनिमम, मैं आज मैं आपको जो हिसाब देने देने जा रहा हूँ ना वो मिनिमम हिसाब होगा, ठीक है। वीक में आप एक दिन सौ के ऊपर रैंक कर गया, मैं मिनिमम हिसाब दे रहा हूँ, सौ के ऊपर अगर आपने रैंक कर दिया तो फिर आपको आठ हज़ार मिल जाएगा, आठ हज़ार या सात हज़ार मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपने यही स्ट्रेटेजी फॉलो करते हुए खेला तो इसी तरीके से चलता गया ना, तो फिर 20 दिन में आपका कितना रिटर्न आ गया, 25 के आपको रिटर्न आ जाएगा मिनिमम। मैं तो बड़ा मतलब एक दो रैंक के बारे में अभी तक बताया नहीं, एक दो रैंक भी आपका आ सकता है, उसके लिए थोड़ा वेट कीजिए। मैं सिर्फ आपको मिनिमम एक मतलब हिसाब आपको करके दे रहा हूँ। तो अगर आपने मान लीजिए मिनिमम आपका 25 के आपको रिटर्न आएगा ही आएगा, तो फिर 20 दिन के अंदर आपका प्रॉफिट कितना हो गया, मान लीजिए दस हज़ार हो गया। मिनिमम दस हज़ार आपका 20 दिन में Grand League से प्रॉफिट हो जाएगा, ये मेरा वादा है, अगर आपने सही तरीके से टीम बनाया तो। So finally how to win grand league, हम लोग Grand League अभी जीतेंगे कैसे, इस क्वेश्चन का अभी आप जवाब देने वाला हूँ। Grand League जीतने से पहले आपके पास कुछ बेसिक चीज़ होना बहुत ही ज़रूरी है। वो बेसिक चीज़ क्या है, एक है टॉस अपडेट। आपके पास टॉस अपडेट होना बहुत ही ज़रूरी है, मतलब कौन सा टीम पहले बैटिंग कर रहा है, कौन सा टीम पहले बॉलिंग कर रहा है, ये सब जानकारी आपके पास होना चाहिए। उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या है, आपके पास प्लेइंग 11 होना चाहिए। प्लेइंग 11 मतलब जो प्लेइंग 11 होता है उसका आपका मतलब आपके पास होना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद पिच रिपोर्ट, पिच रिपोर्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होने वाला है। पिच रिपोर्ट को बहुत लोग इग्नोर कर देते हैं और ऐसे ही टीम बना लेते हैं, लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपको पिच रिपोर्ट को, पिच को मतलब समझते हुए आपको टीम बनाना पड़ेगा। उसके बाद क्या आपका, आपके पास होना चाहिए बैटिंग ऑर्डर, मतलब कौन सा प्लेयर ओपनिंग करने वाला है, कौन नंबर 2, 3 या 4 पर आएगा, ये सब जानकारी आपके पास होना चाहिए। उसके बाद क्या चीज़ आपके पास होना चाहिए, ओपनिंग बॉलर और डेथ बॉलर। ओपनिंग बॉलर और डेथ बॉलर और बैटिंग ऑर्डर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है Grand League में। क्यों इंपॉर्टेंट होता है मैं अभी बताने वाला हूँ आपको। उसके बाद आपको एक चीज़ समझना होगा, आपको टीम स्ट्रेंथ के बारे में जानना होगा, मतलब कौन सा टीम, टीम स्ट्रॉन्ग है, कौन सा टीम वीक है, कौन सा टीम का बैटिंग ऑर्डर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कंपैरिजन टू बॉलिंग, ये सब कुछ आपके पास मतलब जानकारी मतलब आपके पास होना चाहिए। और ये सब जानकारी कहाँ पर मिलेगा, इस यूट्यूब चैनल पर मिल, मिलेगा आपको। मैं हर रोज़ हर मैच को मतलब पकड़ के बारीकी से मतलब डिस्कस करता हूँ, एनालाइज करता हूँ, सब कुछ मैं इस वीडियो के थ्रू आपको मतलब इस चैनल पर जो वीडियो आता है हर रोज़ उसके थ्रू मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। इसीलिए इस चैनल के साथ जुड़ना बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए। आप Grand League का टीम कॉम्बिनेशन कैसे बना सकते हो उसके लिए मेरा एक अलग वीडियो है, आपको उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। अगर इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको वो चीज़ समझाने लग जाऊंगा ना तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं एक अलग से वीडियो बना, बना लिया हूँ। उस वीडियो के थ्रू मैं आपको Grand League से रिलेटेड मतलब आप Grand League का टीम कॉम्बिनेशन कैसे बना सकते हो ये पूरा चीज़ मैंने डिस्कस कर लिया है। आप खुद से टीम बनाना सीख जाओगे, वीक में एक या दो Grand League आप ज़रूर जीत सकते हो। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वो वीडियो ज़रूर देखना।